Welcome friends, edushala में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग Eduteria का बिहार तथ्य संग्रह देखेंगे और ये बिल्कुल लेटेस्ट है। ये देखिए द्वितीय संशोधित संस्करण है और ये बिहार के किसी भी एग्जाम के लिए रामबाण है। इस वीडियो में हम लोग बिहार का भूगोल देखने वाले हैं, जिसमें बिहार का भौतिक विभाजन, बिहार की जलवायु, बिहार का अपवाह तंत्र, बिहार की मिट्टी, बिहार में वन्य एवं वन्य जीव और बिहार में आपदा प्रबंधन। ये यहाँ पे कंप्लीट बिहार का भूगोल, कंप्लीट भूगोल हम लोग यहाँ पे देखेंगे। बिहार का समान परिचय और बिहार का इतिहास पूरा कंप्लीट किया जा चुका है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, वीडियो में जाके। चलिए तो इसको स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नए नए वीडियो मिलता रहे। और हाँ, edushala का बैकअप चैनल है let's done, उसे भी आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं बिहार का भूगोल। बिहार भौगोलिक रूप से एक मैदानी राज्य है। यह गंगा के मैदानी क्षेत्र में बसा एक समृद्ध क्षेत्र है। यह नेपाल के तराई क्षेत्र से विंध्य पर्वत, विंध्य पहाड़ी एवं धारवाड़ के चट्टानों क्षेत्र तक ये विस्तृत है। ठीक है, तो ये नेपाल के तराई क्षेत्र से विंध्य पहाड़ी एवं धारवाड़ के चट्टानी जो क्षेत्र है वहाँ तक फैला हुआ है। बिहार पूर्वी भारत में स्थित राज्य है जो भौगोलिक रूप से तीन भागों में विभाजित है। तो बिहार का जो भौतिक विभाजन है तीन भागों में है। कौन-कौन है? पहला है पर्वतीय या तराई क्षेत्र, फिर मैदान और फिर पठार है। तो पर्वतीय तराई क्षेत्र में कौन-कौन आता है? तो इसमें देखिए सोमेश्वर श्रेणी आती है, रामनगर दून आता है और दून घाटी आती है। तो देखिए ये पर्वतीय क्षेत्र है बिहार का, ये वाला एरिया। ठीक है, तो ये देखिए सोमेश्वर श्रेणी यहाँ पे है, दून घाटी ये आपका दून घाटी है और ये जो है रामनगर दून है, ये है। अब देखिए मैदानी भाग, तो मैदानी भाग भी दो भाग में बटा है, उत्तरी गंगा का मैदान और दक्षिणी गंगा का मैदान। उसी तरह पठारी भाग जो है बिहार का, इसमें भी दो भाग हैं, धारवाड़ चट्टान और विंध्य चट्टान। इन्हीं को हम लोग इस मैप में देख लीजिए। तो ये आपका देखिए मैदानी भाग है, उत्तरी गंगा का मैदान और दक्षिणी गंगा का मैदान। ये वाला एरिया आपका हो गया उत्तरी गंगा का मैदान और दक्षिणी गंगा का मैदान, ये वाला एरिया तक है। ठीक है, ये गंगा का मैदान है और ये आपका पठारी क्षेत्र हो गया ये। ठीक है, तो ये पठारी क्षेत्र है। और इसमें भी देखिए धारवाड़ चट्टान और विंध्य चट्टान, तो ये वाला जो एरिया है रोहतास और कैमूर वाला एरिया, यहाँ विंध्य चट्टानें आएंगी और ये वाला एरिया आपका धारवाड़ चट्टानों का है। ठीक है, चलिए अब आगे हम लोग देखेंगे इन्हीं के बारे में और भी।
पर्वतीय तराई क्षेत्र देखते हैं तो बिहार के ये उत्तर पश्चिम भाग में हिमालय पर्वत की शिवालिक श्रेणी का ये भाग का भाग अवस्थित है। इसका कुल क्षेत्रफल जो है 932 किलोमीटर है, 932 वर्ग किलोमीटर है। इसका विस्तार जो है मुख्य रूप से पश्चिमी चंपारण जिले में है और इसे तीन उपवर्गों में विभाजित किया गया है। अभी देखा हम लोगों ने सोमेश्वर श्रेणी, रामनगर दून और दून घाटी। तो सोमेश्वर श्रेणी जो है ये आपका त्रिवेणी संगम पर यह नेपाल एवं बिहार की सीमा निर्धारित करता है। इसकी ऊंचाई है 874 मीटर और यह बिहार की सबसे ऊंची चोटी है सोमेश्वर श्रेणी। रामनगर दून के बारे में देख लीजिए, इसका विस्तार हरहा नदी घाटी में है और इस क्षेत्र की अधिकतम ऊंचाई 240 मीटर है। दून घाटी का देखेंगे, दून घाटी का विस्तार सोमेश्वर श्रेणी एवं रामनगर दूर दून के बीच में है। इस घाटी को हरहा नदी की घाटी भी कहा जाता है, ठीक है, इसी घाटी को। तो आपने अभी देखा कि जो दून घाटी है रामनगर उस सोमेश्वर श्रेणी के बीच में है। यहाँ पे और भी देख लीजिए जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, जैसे ये देखिए ये आपका गंगा नदी है, ये बिहार को दो भागों में बांट रही है। ये आपका घाघरा नदी है, ये आपका गंडक नदी है। तो घाघरा और गंडक के बीच का जो क्षेत्र है इसे घाघरा गंडक दोआब कहते हैं। उसी तरह ये गंडक है और ये कोसी है, तो ये जो एरिया है ये गंडक कोसी दोआब कहलाएगा। और इधर कोसी है और इधर महानंदा है, तो ये एरिया आपका कोसी और महानंदा का जो ये वाला एरिया है बीच का क्षेत्र, वो कोसी महानंदा दोआब कहलाएगा। तो ये उत्तर का हो गया। दक्षिण में भी देख लीजिए, गंगा यहाँ पे है, सोन नदी यहाँ से जा रही है, तो ये गंगा सोन दोआब है। और ये आपका मगध का मगध का मैदान है आपका, ठीक है। ये आपका दक्षिण का पठारी क्षेत्र है और ये वाला एरिया जो है ये अंग का मैदान है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने देख लिया। चलिए आगे देखेंगे अब मैदान के बारे में। मैदानी क्षेत्र बिहार के कुल भूभाग का छियानवे प्रतिशत भाग मैदानी है। इस मैदानी भाग का जो निर्माण हुआ है गंगा और उसकी सहायक नदियों के निक्षेप से हुआ है। इस मैदान के मध्य से गंगा नदी बहती है। गंगा नदी की जो अवस्थिति के आधार पर इसे दो भागों में बांटा गया है, उत्तरी गंगा का मैदान और दक्षिणी गंगा का मैदान। तो उत्तरी गंगा के मैदान देखिए तो गंगा जो है, गंगा नदी से उत्तर में नेपाल सीमा तक का जो विस्तार है, अभी आप लोगों ने देखा ये ये वाला एरिया यहाँ नेपाल है, तो ये उत्तर का क्षेत्र है। तो ये गंगा नदी से उत्तर में नेपाल सीमा तक इसका विस्तार है। इस मैदान का जो ढाल है उत्तर से दक्षिण, ठीक है, उत्तर से दक्षिण की ओर ये ढाल है, ठीक है। ये आपका गंगा नदी बह रही है, ये नेपाल से सटा एरिया है, तो इसका जो ढाल है इस क्रम में है, इस क्रम में उत्तर से दक्षिण की ओर है तथा उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूरब की ओर है।
इसका ढाल, इस मैदानी भाग को तीन दोआबों में बांटा गया है। दोआब से क्या अर्थ होता है? तो दोआब का अर्थ होता है कि दो नदियों के बीच की भूमि या मैदान को दोआब कहते हैं। तो दो नदियों की जो बीच की भूमि होगी या मैदान है उसे ही दोआब कहा जाता है। ये सभी दोआब क्षेत्र अपने जलोढ़ मृदा एवं उर्वरता के लिए फेमस हैं। तो इसमें देखिए तीन भागों में ये न, तीन दोआब में बटा है। उत्तर भारत, उत्तर बिहार का जो मैदान है, पहले है घाघरा गंडक दोआब, फिर गंडक कोसी दोआब और फिर कोसी महानंदा दोआब। ये आपने देखा यहाँ पे ये वाला एरिया देखिए, ये तीन भाग में विभाजित है। ठीक है, अब देखेंगे दक्षिण गंगा का मैदान। तो दक्षिण गंगा का मैदान जो है गंगा नदी से दक्षिण और दक्षिण के पठारी पहाड़ी क्षेत्र के मध्य जो है ये दक्षिण गंगा का मैदान कहलाता है। उत्तरी गंगा मैदान की तुलना में इसका आकार छोटा है। तो दक्षिण गंगा का मैदान जो है उत्तर गंगा के मैदान से छोटा है। इसका निर्माण जो है गंगा के अतिरिक्त पठारी नदियों के निक्षेप से हुआ है। इसे भी तीन उप-, उपवर्गों में बांटा गया है। कौन-कौन है? गंगा सोन दोआब है, मगध का मैदान है और अंग का मैदान है। अभी हम लोगों ने देखा है गंगा सोन दोआब और मगध का और अंग का मैदान। अब तीसरा पठार के बारे में देखेंगे तो बिहार के दक्षिणी सीमा पर पठार एवं पहाड़ी क्षेत्र हैं जो झारखंड से सीमा साझा करते हैं। दक्षिण में स्थित पठारी क्षेत्र में दो क्रम की चट्टानें हैं। कौन-कौन है? धारवाड़ चट्टानें हैं और विंध्य चट्टानें हैं। तो जो धारवाड़ चट्टानें हैं ये नीचे के एरिया में मुंगेर, मुंगेर हो गया, जमुई हो गया, नवादा हो गया, गया हो गया, इस सभी क्षेत्रों में फैले हुए हैं। वैसे ही विंध्य चट्टानें कैमूर और रोहतास जिले में फैली हुई है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देख लीजिए, बिहार के उत्तरी गंगा के मैदान में प्राकृतिक रूप से जलमग्न निम्न भूमि क्षेत्र को क्या कहा जाता है? चौर या मन कहा जाता है। ठीक है, तो बिहार के जो उत्तरी गंगा के मैदान में प्राकृतिक रूप से जलमग्न भूमि है उसे चौर या मन कहा जाता है। गंगा के मैदानी क्षेत्र में बनने, सॉरी फिर से देख लीजिए, गंगा के मैदानी बाढ़ क्षेत्र में बनने वाले विशेष आकृति क्षेत्र को दियारा क्षेत्र कहा, दियारा प्रदेश कहा जाता है। उत्तरी गंगा मैदान में कई मौन या चौर हैं, गोखुर झीलों के रूप में पाए जाते हैं। दक्षिणी गंगा मैदान में तटबंध से लगे दक्षिण की ओर गहराई वाले क्षेत्र को टाल कहा जाता है, टाल कहा जाता है। ये दक्षिण गंगा मैदान में है। उत्तरी गंगा का मैदान बाढ़ की विभीषिका के लिए फेमस प्रसिद्ध है। ठीक है, अब देखेंगे चट्टानों के प्रकार, निर्माण काल और क्षेत्र विशेषताएं। तो देखिए, धारवाड़ चट्टानें जो है प्री कैम्ब्रियन काल में बनी है और ये मुंगेर, जमुई, नवादा, गया, राजगीर इन क्षेत्रों में पाई जाती है। इसकी विशेषता क्या है? तो बिहार में सबसे प्राचीन पहाड़ी क्षेत्र हैं ये। बिंद बिंद चट्टानें प्री कैम्ब्रियन काल में बना है और ये कैमूर और रोहतास क्षेत्र में पाया जाता है। इसकी विशेषता है कि ये दूसरा प्राचीन पहाड़ी क्षेत्र है। सीमेंट उद्योग चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है। टर्सरी युग की प्लीस्टोसीन में बना है, युग का नाम है ये, और पश्चिमी चंपारण में पाया जाता है। विशेषताएं हैं सोमेश्वर पहाड़ी स्थित क्षेत्र सबसे नवीन पहाड़ी क्षेत्र है ये। क्वाटरनरी प्रकार की जो है ये प्लीस्टोसीन एवं होलोसीन युग में बना है और ये गंगा के मैदान का है और इसमें बिहार का अधिकांश भाग मैदानी है और ये कृषि के लिए सबसे उपयुक्त होती हैं। अब बिहार की जलवायु देखेंगे। किसी क्षेत्र के दीर्घकालिक मौसम की औसत दशाओं को जलवायु कहा जाता है। बिहार की जलवायु उपोष्णकटिबंधीय या मानसूनी जलवायु है। बिहार किसी क्षेत्र की जलवायु जो है विभिन्न कारकों से प्रभावित होती है। उसी तरह बिहार में भी कई जलवायु को प्रभावित करने वाले कई कारक हैं, देख लेते हैं इनको। जैसे हो गया अक्षांशीय स्थिति, उपोष्ण क्षेत्र, उत्तर में हिमालय पर्वत की उपस्थिति, बंगाल की खाड़ी से दूरी, ऊंचा वच, मानसून का प्रभाव। तो ये सभी जो हैं किसी बिहार के जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक हैं। बिहार के उत्तरी भाग एवं दक्षिणी भाग के भौगोलिक दशाओं में अंतर के कारण विभिन्न भूगोलवेत्ताओं ने बिहार की जलवायु का अलग अलग प्रकार से वर्गीकरण किया है। तो देख लीजिए, जलवायु क्षेत्र और संकेतक। कोपेन ने उत्तरी बिहार और दक्षिणी बिहार के लिए, उत्तरी बिहार के लिए सी डब्ल्यू जी और दक्षिणी बिहार के A W G sorry A W का बताया है प्रकार की जलवायु। ट्रिवार्था ने उत्तरी बिहार के लिए सी ए डब्ल्यू, दक्षिणी बिहार के लिए ए डब्ल्यू बताया है। थॉर्नवेट ने उत्तरी पश्चिमी संकीर्ण क्षेत्र के लिए सी बी डब्ल्यू और शेष बिहार के लिए सी ए डब्ल्यू बताया है। ये जलवायु के प्रकार इन लोगों के अनुसार है, ठीक है। अब देखेंगे बिहार में ऋतुएं, तो तीन प्रकार की समांतर ऋतु होती हैं बिहार में, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शीत ऋतु, ठीक है। तो ग्रीष्म ऋतु के बारे में देखेंगे, जब सूर्य के उत्तरायण की स्थिति होती है तब तापमान में वृद्धि से वायु दाब में कमी आने लगती है और यह मार्च से मध्य जून की स्थिति होती है। इस मौसम में पश्चिमी और मध्य बिहार में गर्म हवाएं चलती हैं जिन्हें लू कहा जाता है। इस मौसम में तापमान जो है बत्तीस डिग्री सेल्सियस होता है।
सबसे गर्म स्थान देखा जाए बिहार का तो गया है, यहाँ पे सैंतालीस डिग्री तापमान सेल्सियस तापमान होता है। मानसून आने के पूर्व बिहार में बंगाल की खाड़ी से आने वाले उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के कारण वर्षा होती है, जिसे नॉरवेस्टर या काल बैसाखी कहा जाता है। अब वर्षा ऋतु देखेंगे। वर्षा ऋतु जो है जून मध्य से अक्टूबर मध्य के बीच होता है। ये इन्हीं समय के बीच में बिहार में वर्षा कराता है, ठीक है, इसे वर्षा ऋतु के नाम से जाना जाता है। बिहार में मानसून का प्रवेश मध्य जून में होता है। बिहार में जुलाई एवं अगस्त में वह अधिक वर्षा होती है। बिहार में औसत वर्षा देखा जाए तो 112 सेंटीमीटर होती है। यहाँ सर्वाधिक वर्षा किशनगंज, यहाँ पे 205 सेंटीमीटर वर्षा होती है। और जिले कौन सा सबसे कम वर्षा औरंगाबाद में होती है 101 सेंटीमीटर। तो सबसे अधिक वर्षा किशनगंज में और सबसे कम वर्षा आपका औरंगाबाद में होता है। बिहार में दक्षिणी पश्चिमी मानसून की बंगाल की खाड़ी की जो शाखा है से ज़्यादा प्रभावित है, ठीक है। तो दक्षिणी पश्चिमी मानसून की बंगाल की खाड़ी की शाखा से बिहार में ज़्यादा वर्षा होती है। बिहार में उत्तरी भाग अधिक वर्षा प्राप्त करता है, जिसके कारण उत्तरी बिहार में बाढ़ से और दक्षिणी बिहार का कुछ भाग सूखा से प्रभावित होता है। अब शीत ऋतु देखेंगे, इसका काल मध्य अक्टूबर से फरवरी माह तक होता है। मानसून लौटने के बाद बिहार में शीत ऋतु आरंभ हो जाती है। बिहार में दिसंबर एवं जनवरी माह सर्वाधिक ठंडक वाला होता है। सर्वाधिक ठंडा जिला कौन सा है? गया है। तो सबसे अधिक ठंडा गया है और सबसे गर्म जिला भी गया ही है। चलिए आगे अब देखेंगे, आगे है दिसंबर जनवरी माह में भूमध्य सागर से आने वाले शीतोष्ण चक्रवात के कारण पश्चिमी एवं मध्य बिहार में हल्की वर्षा होती है। ये वर्षा जो होती है रबी फसल के लिए काफ़ी लाभदायक होती है। अत्यधिक ठंड बिहार में रबी फसल के लिए काफ़ी लाभदायक होता है। अब देखेंगे बिहार में कृषि जलवायु क्षेत्र। तो बिहार में कृषि की दशाओं एवं फसल वर्गीकरण के आधार पर कृषि जलवायु क्षेत्र को तीन वर्गों में बांटा गया है। दक्षिणी बिहार के तीसरे वर्ग को दो उपवर्गों में बांटा गया है। तो ये देख लीजिए मैप में बिहार का कृषि जलवायु क्षेत्र देख लीजिए तीन भागों में है। तो पहला है जोन वन, जोन वन में ये वाला एरिया आता है, ठीक है, ये आप देख रहे होंगे। ये जोन टू है, ये वाला एरिया आपका जोन टू है। और ये जो जोन थ्री है उसमें दो उपवर्ग हैं, ठीक है। एक है जोन थर्ड ए और जोन थर्ड बी। तो ये थर्ड बी ए है और थर्ड बी ये वाला एरिया है। तो इस तरह तीन भागों में बांटा गया है। अब इसके बारे में विशेषता देख लीजिए। तो जोन वन में तेरह जिले आते हैं। कौन कौन है? पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर है, सीतामढ़ी है, मधुबनी है, गोपालगंज है, सिवान है, सारण है, मुजफ्फरपुर है, दरभंगा, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, ये सारे इन जोन वन में आते हैं। जोन टू में आठ जिले आते हैं, सुपौल, अररिया, किशनगंज, सहरसा, कटहा, कटिहार, खगड़िया, पूर्णिया, मधेपुरा, ये सभी जोन टू में आते हैं। जोन थ्री ए में छः जिले आते हैं, Bhagalpur, Banka, Munger, Jamui, Sheikhpura, Lakhisarai. Zone third B में ग्यारह जिले आते हैं। कौन कौन? बक्सर है, भोजपुर है, पटना है, अरवल है, जहानाबाद है, नालंदा है, कैमूर है, रोहतास है, औरंगाबाद है, गया है, नवादा है। तो इस तरह सबसे ज़्यादा ज़िले किस जोन में हैं? तो ये जोन वन में तेरह ज़िले हैं, ठीक है, जोन वन में तेरह ज़िले हैं। अब आगे देखेंगे विभिन्न कृषि जलवायु क्षेत्र की विशेषताओं को निम्नलिखित सारणी में देखा जा सकता है। तो कृषि जलवायु क्षेत्र और उसकी विशेषताएं क्या-क्या हैं। जोन वन में जो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र है, तो इस क्षेत्र में औसत वर्षा जो होती है 104 से 145 सेंटीमीटर तक होती है। यहाँ खादर मिट्टी की प्रधानता है। फसलें क्या-क्या हैं? गन्ना है, धान, गेहूं, अरहर, मक्का, ये सभी हैं। जोन टू में औसत वर्षा 120 से 140 सेंटीमीटर तक और मुख्य फसलें यहाँ पे हैं जूट है, धान है, चाय है, मक्का है, ये सभी। जोन तीन में, जोन थर्ड जो है दक्षिणी का क्षेत्र है। इस क्षेत्र में औसत वर्षा पंचानवे से 115 सेंटीमीटर तक होती है और यहाँ बांगर मिट्टी की प्रधानता होती है। तो गेहूं, दाल, अरहर, चना ये सभी यहाँ पे होते हैं। तो सबसे ज़्यादा वर्षा किस जोन में होती है? उत्तर पूर्वी क्षेत्र में होती है। चलिए अब ये आगे देखेंगे बिहार का अपवाह तंत्र यानी कि नदियों के बारे में। तो बिहार की नदियों के बारे में पहले देख लीजिए। बिहार अपवाह तंत्र के दृष्टि से एक समृद्ध राज्य है। यहाँ नदियों और उनकी सहायक नदियों का विस्तृत जाल है। अपवाह तंत्र के आधार पर बिहार की नदियों को दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन? तो एक हिमालयी नदियां हैं और एक पठारी नदियां। तो इन दोनों में अंतर देख लीजिए। हिमालयी नदियां जो होती हैं वर्ष भर जल भरी होती है, जल प्रवाह वाली नदियां होती हैं, जबकि जो पठारी नदियां हैं ये वर्षा आधारित नदियां होती है, वर्षा पे आधारित होती हैं। हिमालयी नदियां उत्तर से दक्षिण की ओर प्रभावित होती है और पठारी नदियां दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है। हिमालयी नदियां पूर्ववर्ती होती हैं और पठारी नदियां अनुवर्ती होती हैं। हिमालयी नदियां जो होते हैं बड़े बड़े डेल्टा बनाती हैं, जबकि पठारी नदियां छोटे डेल्टा बनाती हैं। हिमालयी नदियां बाल अवस्था में हैं और पठारी नदियाँ जो है प्रौढ़ अवस्था में है। हिमालयी नदियाँ जो है मांग, मार्ग परिवर्तन करने के लिए और गोखुर झील बनाने वाली नदियाँ हैं, जबकि पठारी जो नदी होती है वो सीधी गमन करने वाली नदी है। अत्यधिक जल ग्रहण के कारण बाढ़ का कारण बनती हैं ये हिमालयी नदियाँ। उत्तर बिहार में बाढ़ आता है और इसमें बाढ़ की कम संभावना होती है। हिमालयी नदियाँ में गंगा है, गंडक है, कोसी है, महानंदा, बागमती, ये सभी आएँगे। पठारी नदियाँ में सोन हो गया, पुनपुन हो गया, फल्गु हो गया, अजय, ये सभी हो गया। अभी मैप में भी देख लीजिए इसको, तो देख लीजिए कहाँ कैसे किस नदी की स्थिति है, ये पूछता है। तो आपका देखिए ये गंगा है, गंगा से इधर ये आपका घाघरा हो गया, गंडक हो गया, बूढ़ी गंडक हो गया, बागमती हो गया, कमला हो गया, कोसी हो गया, मेची हो गया, महानंदा हो गया। मेची जो है महानंदा की सहायक नदी है, ठीक है। और ये सारी नदियाँ देखिए जाके कहाँ मिल रही हैं, तो ये गंगा में मिल रही हैं। अब साउथ की नदियाँ देख लीजिए, कर्मनाशा, सोन, पुनपुन, निरंजना, फल्गु, मोहना, किऊल, ये सभी नदियाँ साउथ से गंगा में मिलती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे नदी, उद्गम स्थान, मुहाना और इसकी लंबाई बिहार में। तो गंगा, गंगा गंगोत्री से निकलती है उत्तराखंड से और बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। बिहार में लंबाई इसकी 445 किलोमीटर है। ऐसे भारत में गंगा की लंबाई कितनी है आप कमेंट करके बताइएगा। चलिए आगे देखते हैं। घाघरा नदी का उद्गम तिब्बत से होता है और इसका मुहाना है गंगा सारण, सारण में गंगा से मिल जाती है ये तिरासी किलोमीटर। गंडक नेपाल से निकलती है, गंगा में मिल जाती है, सोनपुर पे, सोनपुर नामक स्थान पे ये मिल जाती है। इसकी लंबाई 260 किलोमीटर है। बूढ़ी गंडक सोमेश्वर पहाड़ी से निकलती है और ये गंगा में खगड़िया स्थान पे मिल जाती है, 320 किलोमीटर इसकी लंबाई है। बागमती जो है महाभारत श्रेणी से निकलती है नेपाल से और कोसी में मिल जाती है, तीन सौ चौरानवे किलोमीटर इसकी लंबाई है। कमला नदी जो है महाभारत श्रेणी से ही निकलती है, कोसी में मिल जाती है। कोसी जो है, कोसी को गोसाई थान, गोसाई स्थान से ये नेपाल से निकलती है और गंगा में मिल जाती है, कटिहार में मिलती है, कुर्सेला कटिहार में। 260 किलोमीटर इसकी लंबाई है। महानंदा पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले के पहाड़ी से निकलती है, ये गंगा में मालदा के पास मिल जाती है। कर्मनाशा विंध्य पहाड़ी से निकलती है, गंगा में चौसा के पास मिल जाती है। सोन नदी जो है अमरकंटक पहाड़ी, अमरकंटक पहाड़ी मध्य प्रदेश से निकलती है और ये गंगा में दानापुर में मिल जाती है। पुनपुन जो है झारखंड से निकलती है गंगा में मिल जाती है फतुआ में। फल्गु या निरंजना कह लीजिए, ये छोटा नागपुर पठार से निकलती है और पुनपुन नदी के साथ गंगा में मिल जाती है। अजय नदी जो है ये जमुई जमुई में से निकलती है, गंगा में मिल जाती है पश्चिम बंगाल। किऊल नदी हजारीबाग हजारीबाग झारखंड से आता है और गंगा में लखीसराय में मिल जाता है। सकरी नदी छोटा नागपुर पठार से निकलती है और किऊल नदी के साथ गंगा में मिल जाती है। अब गंगा नदी के बारे में देखेंगे। गंगा नदी उत्तराखंड के गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है। इसकी लंबाई 2525 किलोमीटर है, जिसमें बिहार में इसकी लंबाई 445 किलोमीटर है। इसका भारत में आपको जवाब मिल गया होगा 2525 किलोमीटर है। देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी दोनों नदियों के मिलने के बाद इस नदी को गंगा के नाम से जाना जाता है। गंगा नदी बिहार की सबसे प्रमुख एवं प्रमुख नदी है और यह प्रवाह तंत्र का आधार भी है। गंगा नदी जो है बिहार में बक्सर जिले में चौसा के समीप प्रवेश करती है और कटिहार एवं भागलपुर से सीमा बनाती हुई बिहार से बाहर पश्चिम बंगाल में चली जाती है। इसे इसी दौरान ये गंगा नदी जो है बिहार के बारह जिलों से गुजरती है, ठीक है? बिहार के बारह जिलों से गंगा नदी गुजरती है। बिहार में गंगा नदी की सर्वाधिक लंबाई पटना जिले में है। गंगा की सहायक नदियों में घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, कोसी, सोन, पुनपुन सभी हैं। बिहार में गंगा से मिलती है, जबकि महानंदा, अजय बिहार से बाहर गंगा से मिलती हैं। तो ये दो नदियाँ महानंदा और अजय जो है बिहार से बाहर गंगा में मिलती है, ये याद रखिएगा। बांग्लादेश में इसे पद्मा नदी के नाम से जाना जाता है और अंततः बंगाल की खाड़ी में ये गिर जाती है। घाघरा नदी देखेंगे तो ये मानसरोवर तिब्बत के पास से निकलती है, बिहार के सिवान में प्रवेश करती है। उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर बहती हुई सारण में गंगा में मिल जाती है। अन्य नाम इसका सरयू मैदानी भाग में कहते हैं। गोगरा करनाली ये नेपाल में कहा जाता है। इसकी सहायक नदियाँ है राप्ती, छोटी गंडक, शारदा, भेरी, सेती, ये सभी हैं। गंडक नदी देखेंगे, गंडक नदी को नारायणी, मैदानी भाग में नारायणी कहते हैं। सप्तगंडकी, शालिग्रामी इसका नेपाल में इस नाम से भी जाना जाता है। गंडक की मुख्य शाखा जो है धौलागिरी और अन्नपूर्णा श्रेणियों को पार करते समय गौर्ज बनाती हैं और बिहार में भैंसा लोटन जो पश्चिमी चंपारण में है, में प्रवेश कर जाती है। यह उत्तर प्रदेश और बिहार के बीच 45 किलोमीटर की सीमा बनाती है। इसकी सहायक नदियाँ काली गंडक, त्रिशूली, बूढ़ी गंडक ये सभी हैं। इसमें मिलने वाले गोल गोल काले पत्थरों को शालिग्राम कहा जाता है। बूढ़ी गंडक नदी देखेंगे, सोमेश्वर श्रेणी के पश्चिमी भाग से निकलकर पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, बेगूसराय जिलों में बहते हुए अंत में खगड़िया जिले में गंगा नदी में मिल जाती है। इसका अन्य नाम है सिकरहना, ठीक है, ऊपरी भागों में। इसकी सहायक नदियाँ हैं मसान, बालोर, तियूर, धनौती, ये सभी इसकी सहायक नदियाँ हैं। अब बागमती नदी के बारे में देखेंगे तो यह नेपाल में हिमालय के महाभारत श्रेणी से निकलती है और बिहार में सीतामढ़ी जिले में प्रवेश करती है और अंत में ये गंगा नदी में मिल जाती है। पहले यह बूढ़ी गंडक में मिलती थी, लेकिन अब यह कमला नदी से मिलकर कोसी नदी में मिल जाती है। इसकी सहायक नदियाँ हैं लाल बकिया, लखनदेई, मनोहरा, अधवारा, विष्णुमती, ये सभी। नेपाल में इस नदी के तट पर काठमांडू एवं पशुपति नाथ मंदिर स्थित है। कोसी नदी के बारे में देखेंगे, यह नेपाल के उत्तर पूर्व में स्थित गोसाई स्थान से निकलती है। इसे नेपाल में सप्त कौशिकी कहा जाता है और क्योंकि यह सात धाराओं के मिलने से बनती है। कोसी नदी बिहार में सुपौल जिले में प्रवेश करती है तथा कुर्सेला में गंगा नदी में विलीन हो जाती है। कोसी नदी अपने मार्ग परिवर्तन एवं बाढ़ के लिए कुख्यात है, इसलिए इसे बिहार का शोक, बिहार का अभिशाप भी कहा जाता है। इसकी सहायक नदियाँ अरुण, तमोर, लिखू, दूधकोसी, तामकोसी, इंद्रावती, सोनकोसी ये सभी हैं। महानंदा नदी यह पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले की पहाड़ी से निकलकर किशनगंज, पूर्णिया और कटिहार होते हुए मालदा, पश्चिम बंगाल में गंगा नदी में मिल जाती है। यह उत्तर बिहार को सब बिहार की सबसे पूर्वी नदी है। इसकी सहायक नदियाँ पेन्नौर, नागर, बालासार, मेची है। कर्मनाशा नदी इसकी उत्पत्ति विंध्य पहाड़ी से होती है और यह बिहार एवं उत्तर प्रदेश की सीमा निर्धारित करती हुई चौसा बिहार चौसा बक्सर में, ठीक है, बक्सर में मिल जाती है गंगा नदी में। यह दक्षिण बिहार की सबसे पश्चिमी नदी है। कर्मनाशा नदी को अपवित्र नदी भी कहा जाता है। सोन नदी के बारे में देख लीजिए, यह मध्य प्रदेश के अमरकंटक पहाड़ी के मैकाल श्रेणी से निकलती है और यह रोहतास बिहार एवं गढ़वा जिले झारखंड के बीच से बिहार में प्रवेश करती है। रोहतास तथा भोजपुर की पूर्वी सीमा बनाते हुए मनेर दानापुर में ये गंगा नदी से मिल जाती है। यमुना के बाद गंगा की दूसरी सबसे बड़ी दक्षिणी सहायक नदी है ये।
इसकी प्रमुख नद, सहायक नदियाँ हैं रिहंद, कन्हार, उत्तरी कोयल। सोन नदी पर डेहरी बांध रोहतास में, इंद्रपुरी बैराज रोहतास में, बाणसागर बांध मध्य प्रदेश में स्थित है। सोन नदी पर बने नहरों ने रोहतास, भोजपुर के शुष्क मैदानी क्षेत्र को बिहार का मुख्य चावल उत्पादक क्षेत्र बनाया है। अब पुनपुन नदी देखेंगे, यह झारखंड के पलामू जिले के छोटा नागपुर पठार से निकलती है तथा बिहार में औरंगाबाद, जहानाबाद होते हुए फतुआ में गंगा नदी से मिल जाती है। इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ हैं मोरहर, मादर, दरधा। यह दक्षिण बिहार की दूसरी प्रमुख नदी है। फल्गु नदी देखेंगे, यह हजारीबाग के पठार से निकलने वाली लीलाजन, निरंजना तथा मोहना नदियों के मिलने से बनता है और अंततः गया होते हुए पुनपुन नदी में मिल जाती है, जो गंगा की उपनदी है। गया में फल्गु नदी के पास विष्णुपद मंदिर स्थित है, ये जहाँ पितृपक्ष के दौरान लाखों की संख्या में हिंदू धर्म के तीर्थयात्री आते हैं। फल्गु नदी पर भारत का सबसे बड़ा रबर डैम गया जी डैम बनाया गया है। फल्गु नदी के किनारे ही गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। बिहार में नदियों के किनारे स्थित प्रमुख शहर देखेंगे। पटना गंगा नदी के किनारे स्थित है, मोकामा गंगा नदी के किनारे, मुंगेर गंगा नदी के किनारे, भागलपुर भी गंगा नदी के किनारे, बक्सर भी गंगा नदी के किनारे, छपरा घाघरा नदी के किनारे है, सोनपुर गंडक नदी के किनारे है, मुजफ्फरपुर बूढ़ी गंडक नदी के किनारे, खगड़िया बूढ़ी गंडक नदी के किनारे, समस्तीपुर बूढ़ी गंडक नदी के किनारे, दरभंगा जो है बागमती नदी के किनारे, गया फल्गु नदी के किनारे, फतुहा पुनपुन नदी और गंगा नदी के किनारे, हाजीपुर जो है गंडक नदी के किनारे स्थित है। अब बिहार की नदी घाटी परियोजनाएँ देखेंगे। जल प्रबंधन के उद्देश्य से बिहार में तीन बहुउद्देशीय परियोजनाएँ का निर्माण किया गया है और इन परियोजनाओं में बाढ़ नियंत्रण, सिंचाई प्रबंधन, जल संरक्षण, पर्यटन, परिवहन, ऊर्जा उत्पादन आदि को लक्षित किया गया है। बिहार में बहुउद्देशीय परियोजना में कौन कौन नदी है? सोन नदी, गंडक नदी और कोसी नदी। तो सबसे पहले सोन बहुउद्देशीय परियोजना देखेंगे। सोन नदी परियोजना का निर्माण जो हुआ है 1874 में डेहरी रोहतास में किया गया था। यह बहुउद्देशीय नदी परियोजना जो है बिहार की सबसे पुरानी और प्रथम नदी घाटी परियोजना है। डेहरी में बारून के पास सोन नदी पर बांध बनाकर दो नहरें दोनों किनारे से निकाली गई हैं, पूर्वी सोन नहर और पश्चिमी सोन नहर। तो इस नहर से जो पूर्वी सोन नहर है इससे औरंगाबाद, गया, जहानाबाद, अरवल, पटना तक सिंचाई की जाती है और पश्चिमी सोन नहर से रोहतास, कैमूर, बक्सर, भोजपुर इन जिलों में सिंचाई की जाती है। सोन नहर पर दो बिजू दो जल विद्युत केंद्र, डेहरी जल विद्युत केंद्र तथा बारून जल विद्युत केंद्र स्थापित किया गया है।
गंडक बहुउद्देशीय परियोजना देखेंगे। गंडक परियोजना जो है भारत और नेपाल की संयुक्त परियोजना है। इसका लाभ है बिहार, उत्तर प्रदेश और नेपाल को मिलता है। गंडक परियोजना उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में नेपाल के साथ समझौते के दौरान हुआ है। इस परियोजना का कार्य 1960 में प्रारंभ हुआ। इस परियोजना के अंतर्गत भारत नेपाल सीमा पर भैंसा लोटन के पास गंडक नदी पर बांध का निर्माण कर जलाशय का निर्माण किया गया है। यह बैराज बांध जो है वाल्मीकि नगर के पास त्रिवेणी संगम के पास निर्मित है। गंडक परियोजना में जलाशय से पूर्व और पश्चिम की ओर नहरें निकाली गई हैं। तो पूर्वी गंडक नहर और पश्चिमी गंडक नहर दो नहरें निकाली गई हैं। तो पूर्वी गंडक नहर तीन भागों में विभक्त है, तिरहुत, त्रिवेणी और दोन नहर के नाम से जाना जाता है। तिरहुत, त्रिवेणी, दोन नहर जो है से पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, वैशाली इन जिलों में सिंचाई होती है। पश्चिमी नहर जलाशय से नेपाल से नेपाल होकर निकलती है। नेपाल में सिंचाई के अतिरिक्त इससे निकलने वाली सहायक नहरों से उत्तर प्रदेश में गोरखपुर, देवरिया, बिहार में सिवान, सारण में सिंचाई होती है। इस परियोजना के तहत पूर्वी नहर पर 15 मेगावाट का जल विद्युत केंद्र स्थापित है। इसी प्रकार का विद्युत केंद्र पश्चिमी नहर पर भी बना हुआ है। अब कोसी बहुउद्देशीय परियोजना देखेंगे। कोसी परियोजना भारत और नेपाल की संयुक्त परियोजना है। इस परियोजना की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में हुई है। यह परियोजना जो है उन्नीस सौ चौवन में लागू हुआ है। इस परियोजना के तहत हनुमान नगर बांध बनाकर नेपाल में जलाशय का निर्माण किया गया है। यह परियोजना 1965 में पूर्ण रूप से तैयार हुआ। कोसी पर निर्मित जलाशय से पूर्व एवं पश्चिम की ओर नहरों का निर्माण किया गया है। पूर्व कोसी नहर, इससे अररिया, सुपौल, पूर्णिया यहाँ पे सिंचाई होती है और पश्चिम कोसी नहर से दरभंगा, मधुबनी, सुपौल, बेगूसराय इन सभी जगहों पे सिंचाई होती है। तो ये तो थी नहरों की बात। अब जलप्रपात देखेंगे। जब नदी की ढाल अकस्मात परिवर्तन आने से नदी तीव्र वेग से पहाड़ से नीचे गिरती है तो उसे जलप्रपात कहा जाता है। बिहार के प्रमुख जलप्रपात देख लीजिए और जिला ककोलत जलप्रपात जो है नवादा में स्थित है। दुर्गावती, दुर्गावती जलप्रपात रोहतास में सबसे ऊंचा जलप्रपात है ये। कर्मनाशा जलप्रपात बक्सर में है। धुआ कुंड जलप्रपात सासाराम रोहतास में है। मच्छर कुंड जलप्रपात सासाराम रोहतास में है। जियार कुंड जलप्रपात भोजपुर में है। तेलहर, तेलहर कुंड जलप्रपात कैमूर में है। अब आगे देखेंगे बिहार की प्रमुख झीलें। कांवर झील बेगूसराय में है। गोगाबिल या घोघा बिल कह लीजिए कटिहार में है। कुशेश्वर झील दरभंगा में है।
घोड़ा कटोरा झील राजगीर नालंदा में है, अनुपम झील कैमूर में है, सिमरी झील सहरसा में है, जगतपुर झील भागलपुर में है। मोती झील जो है मोतिहारी मोतिहारी पूर्वी चंपारण में है। सरैयामन बेतिया पश्चिमी चंपारण में है। पिपरामन जो है मोतिहारी पूर्वी चंपारण में है। बिहार की प्रमुख नहरें देखेंगे। त्रिवेणी नहर गंडक पे है, तिरहुत गंडक नदी पे है, दोन जो है गंडक, ये तीनों त्रिवेणी, तिरहुत, दोन ये गंडक नदी पे है और इससे लाभान्वित क्षेत्र है पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, वैशाली। पूर्वी कोसी और पश्चिमी कोसी जो है ये कोसी नदी पे है। इससे लाभान्वित क्षेत्र है अररिया, सुपौल, पूर्णिया, दरभंगा, मधुबनी, सुपौल, ये सभी हैं। राजपुर नहर भी कोसी पे ही है। इसे सहरसा, मधेपुरा, बेगूसराय ये लाभान्वित क्षेत्र हैं। पूर्वी सोन और पश्चिमी सोन ये सोन नदी पे हैं। पूर्वी सोन से औरंगाबाद, जहानाबाद, पटना, गया, अरवल लाभान्वित है और पश्चिमी सोन से रोहतास, भोजपुर, कैमूर, बक्सर है। ठीक है, अब देखेंगे बिहार के गर्म जल कुंड। तो राजगीर में जो स्थित है ये देख लीजिए, ब्रह्म कुंड, सप्तधारा, मखदुम कुंड, गोमुख कुंड, सूर्य कुंड, नानक कुंड, ये सारे कहाँ हैं? राजगीर में है। और जो ब्रह्म कुंड है ये बिहार का सबसे गर्म जल कुंड है। मुंगेर में देखिए लक्ष्मण कुंड, रामेश्वर कुंड, जन्म कुंड, सिंगार श्रृंगार, ऋषि कुंड, पंचतर कुंड, सीता कुंड, ऋषि कुंड, भीम बांध, भरारी कुंड, ये सारे मुंगेर में हैं। गया में अग्नि कुंड है, गया में अग्नि कुंड है। अब देखेंगे बिहार की मिट्टी। तो पृथ्वी के ऊपरी सतह पर फैले मोटे, मध्यम और बारीक बारीक कार्बनिक तथा अकार्बनिक मिश्रित कणों को क्या कहा जाता है? मिट्टी या मृदा कहा जाता है। मृदा का निर्माण चट्टानों के टूटने फूटने और इनमें भौतिक और रासायनिक परिवर्तनों के फलस्वरूप होता है। मृदा के निर्माण में स्थलाकृति, वर्षा, आर्द्रता, तापमान, प्राकृतिक वनस्पति ये सभी की मुख्य भूमिका होती हैं। मृदा के अध्ययन को मृदा विज्ञान कहा जाता है, पेडोलॉजी कहा जाता है। विश्व मृदा दिवस पाँच दिसंबर को मनाया जाता है। बिहार एक मैदानी राज्य है जहाँ नाइन्टी परसेंट, नब्बे परसेंट क्षेत्र जो है जलोढ़, अपोढ़, कछारी, इस सब इसको कहते हैं, जलोढ़ को ही मिट्टी पाई जाती है। बिहार में मिट्टी को उत्तर बिहार और दक्षिण बिहार में बांटा गया है। तो उत्तर बिहार की जो मिट्टियाँ हैं और दक्षिण बिहार की मिट्टियाँ देखेंगे तो उत्तर बिहार की मिट्टी में पर्वतपादीय मिट्टी, तराई मिट्टी, पुरानी जलोढ़ मिट्टी, नवीन जलोढ़ मिट्टी, ये सभी आते हैं। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहा जाता है और नवी जलोढ़ मिट्टी जो होती है।
इसे खादर कहा जाता है। दक्षिण बिहार में कौन कौन मिट्टी पाई जाती हैं? टाल नदी, सॉरी टाल मिट्टी, कगारी मिट्टी, पुरानी जलोढ़ मिट्टी, जिसे पुरानी जलोढ़ मिट्टी को ही दक्षिण बिहार में करैल केवाल मिट्टी कहा जाता है। लाल पीली मिट्टी को बलथर मिट्टी भी कहा जाता है। अब देख लीजिए इन मिट्टियों के बारे में। उत्तर बिहार की मिट्टी में देखते हैं, उत्तर बिहार की मिट्टी का निर्माण हिमालय से निकलने वाली गंगा, गंडक, बूढ़ी गंडक, कोसी, महानंदा और उसकी सहायक नदियों से हुआ है। उत्तर बिहार की मिट्टी को चार भागों में बांटा गया है। इन चारों के बारे में देख लेते हैं। पहला है पर्वत पादीय मिट्टी। तो यह मिट्टी जो है ना पश्चिमी चंपारण में, ठीक है, पश्चिमी बिहार के जो उत्तरी पश्चिमी भाग है, पश्चिमी चंपारण के उत्तरी पश्चिमी भाग के सोमेश्वर श्रेणी के आसपास पाई जाती है। इस क्षेत्र में अधिक वर्षा होने के कारण मृदा में अधिक नमी पाई जाती है और खेत यहाँ अधिक उपजाऊ होते हैं। यह मृदा मुख्य रूप से धान एवं गन्ने की खेती के लिए अनुकूल होती है। तराई मिट्टी देखेंगे तो तराई मिट्टी जो है, इस मिट्टी का विस्तार बिहार के उत्तरी सीमा पर पश्चिमी, पश्चिम में चंपारण से लेकर पूर्व में किशनगंज तक, ठीक है, किशनगंज तक पाँच से सात किलोमीटर, पाँच से सात किलोमीटर चौड़ी पट्टी में है। इस मिट्टी में कहीं कहीं कंकड़ और रेत की मात्रा अधिक पाई जाती है तथा कई जगहों पर दलदली भूमि का विकास भी हुआ है। यह मिट्टी हल्के भूरे या पीले रंग की होती है। यह मिट्टी धान, पटसन, गन्ना के खेती के लिए अनुकूल होती है। अब देखेंगे पुरानी जलोढ़ या बांगर मिट्टी। तो इस मिट्टी का विकास उन क्षेत्रों में हुआ है जहां बाढ़ का पानी प्रतिवर्ष नहीं पहुंच पाता है। इस मिट्टी का विस्तार मुख्यतः घाघरा, गंडक दोआब और बूढ़ी गंडक के पश्चिमी भाग में हुआ है। तो इसका विस्तार जो है पूर्णिया, सहरसा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर इन क्षेत्रों में हुआ है। इस मृदा में चूना और पोटास की अधिकता पाई जाती है तथा फास्फोरस एवं नाइट्रोजन की कमी होती है। इसकी प्रकृति क्षारीय होती है और ये देखिए धान, गेहूं, मक्का, तंबाकू, गन्ना आदि इसमें उगाए जाते हैं। अब देखेंगे नवीन जलोढ़ या खादर मिट्टी। तो नदियों द्वारा प्रतिवर्ष लाए गए अवसादों से खादर मिट्टी का निर्माण होता है। इस मिट्टी का विस्तार गंगा, गंडक, बूढ़ी गंडक, कोसी, महानंदा की निचली घाटी में है। इस मिट्टी का जो रंग होता है गहरा भूरा होता है तथा इसमें बालू एवं चीका की प्रधानता होती है। इस मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है। यह मिट्टी अत्यधिक उर्वर होती है, जिसमें पर्याप्त सिंचाई होने पर धान, गेहूं, जूट, मक्का आदि की पैदावार इसमें अच्छी होती है। अब दक्षिण बिहार की मिट्टी देखेंगे तो दक्षिण बिहार की मिट्टी का विस्तार गंगा नदी तथा छोटा नागपुर पठार के मध्य है। मिट्टी की संरचना के आधार पर दक्षिण बिहार की मिट्टी को भी चार भागों में बांटा गया है। इनके बारे में देख लेते हैं। टाल मिट्टी, टाल जो है, टाल निम्न भूमि का क्षेत्र होता है जो वर्षा ऋतु में जल प्लावित रहता है। टाल मिट्टी का जो विस्तार है गंगा के दक्षिणी तट पर बक्सर से भागलपुर तक आठ से दस किलोमीटर चौड़ी पट्टी में है। यह मिट्टी मोटे कण वाली, धूसर रंग की एवं भारी मिट्टी होती है। इस मिट्टी में रबी फसलें जो होती हैं अच्छी होती हैं और ये दलहन उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। अब देखेंगे दूसरा कगारी मिट्टी। गंगा नदी के दक्षिण तक तट पर सोन, फल्गु, पुनपुन, किऊल नदियों के किनारे पर इस मिट्टी का विस्तार है और इसकी उर्वरा शक्ति बहुत, इसकी उर्वरा शक्ति कमज़ोर होती है कुछ। यह मिट्टी जो है मोटे अनाज एवं सब्जी उत्पादन के लिए जाना जाता है। इस मिट्टी में पाई उगाई जाने वाली जो सब्जियां हैं मक्का है, सरसों है, मिर्च है। पुरानी जलोढ़ या करैल कबाल मिट्टी कह लीजिए। इस मिट्टी का विस्तार बक्सर, उत्तरी गया, पटना, नालंदा, मुंगेर से लेकर भागलपुर तक है। इस मिट्टी की उर्वरा शक्ति अधिक होती है तथा इसमें जल सोखने की क्षमता भी अधिक होती है। इस मिट्टी का रंग गहरा भूरा, पीला एवं हल्का होता है। इस मिट्टी में उगाई जाने वाली फसलें हैं मक्का है, धान, बाजरा, आलू, अरहर, गेहूं, ये सभी हैं। अब देखेंगे लाल पीली बलथर मिट्टी। पश्चिम में कैमूर के श्रेणी के निकट, पूर्व में राजमहल की उच्च भूमि तक आठ से पंद्रह किलोमीटर चौड़ी पट्टी में इस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। यह मिट्टी जो है जमुई जमुई मुंगेर के खड़गपुर पहाड़ी क्षेत्र, बांका, नवादा और औरंगाबाद के पठारी क्षेत्रों में पाई जाती है। इस इस मिट्टी में रेत एवं कंकड़ की बहुलता होती है और इसकी एवं उसकी जो उर्वरा शक्ति है काफ़ी कम होती है। इस मिट्टी में जल ग्रहण की क्षमता भी कम होती है। लौह तत्व की प्रधानता के कारण यह लाल रंग की होती है। यह तथा इसकी प्रकृति अम्लीय होती है। इस मिट्टी में मक्का, ज्वार, बाजरा, अरहर आदि मोटे अनाज उपजाए जाते हैं। अब देखिए अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं बिंदु। लाल बलुई मिट्टी जो है कैमूर एवं रोहतास के पठारी क्षेत्रों में पाया जाता है। इस मिट्टी में बालू और लेटेराइट मिट्टी के अंश भी पाए जाते हैं। इस मिट्टी में मुख्य रूप से ज्वार, बाजरा, मक्का जैसे मोटे अनाज पाए जाते हैं। वन्य एवं वन्य जीव अब देखेंगे। बिहार एक मानसूनी प्रदेश है। यहाँ मुख्य रूप से मानसूनी पर्णपाती वन पाए जाते हैं। इन पर्णपाती वनों को उनकी विशेषता के अनुसार दो भागों में बांटा गया है, आर्द्र पर्णपाती वन, शुष्क पर्णपाती वन। आर्द्र पर्णपाती वन के बारे में देखेंगे तो ये वन जो है उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ जहाँ वर्षा जो है औसतन 120 सेंटीमीटर से अधिक होता है, ठीक है, अधिक होगा तो ये आर्द्र पर्णपाती वन पाएंगे। बिहार में आर्द्र पर्णपाती वन जो है किशनगंज, पश्चिमी चंपारण, वाल्मीकि नगर वन जिस जो पश्चिमी चंपारण में है तथा नेपाल के सीमावर्ती क्षेत्र में पाए जाते हैं। इन वनों में क्या क्या उगता है तो साल है, सेमल है, जामुन है, सागवान, इन सभी के वृक्ष मिलते हैं। इसके अतिरिक्त देखें तो सवई घास, हाथी घास, नरकट, बेत आदि झाड़ियाँ यहाँ पाई जाती हैं। अब शुष्क पर्णपाती वन है तो ये वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ वर्ष में वर्षा औसतन 120 सेंटीमीटर से कम होती है। बिहार के अधिकांश भाग जो है इसी प्रकार के वन में पाए जाते हैं। अधिकांश भागों में इसी प्रकार का वन पाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये वन जो है कैमूर की पहाड़ी, मुंगेर, जमुई, बांका इन क्षेत्रों में पाया जाता है। इन वनों में शीशम है, अमलतास है, साल है, खैरा है, महुआ है, पलास है, जामुन है, बांस है, इन सभी के वृक्ष पाए जाते हैं। अब देखेंगे बिहार के वन्य जीव अभ्यारण्य। तो बिहार में देखिए एक राष्ट्रीय उद्यान, एक राष्ट्रीय उद्यान और बारह वन्य जीव अभ्यारण्य है, ठीक है। अभ्यारण्य स्थान और विशेषताएं देखेंगे तो वाल्मीकि नगर राष्ट्रीय उद्यान ये पश्चिमी चंपारण में इसकी विशेषता क्या है कि यह बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है। कौन? वाल्मीकि नगर राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। इसमें बिहार के सबसे घने वन पाए जाते हैं और बिहार का एकमात्र ये बाघ आरक्ष इसके अंदर है। अब भीम बांध एवं वन्य जीव अभ्यारण्य मुंगेर में है। ये छः सौ इक्यासी वर्ग किलोमीटर में फैला है। यहाँ पे तेंदुआ, भालू, सुअर, मगरमच्छ ये सभी पाए जाते हैं। गौतम बुद्ध पश्चिम बिहार जो है गया में पाया जाता है। एक सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर ये फैला हुआ है। कांवर झील वन्य जीव अभ्यारण्य बेगूसराय में है, तिरसठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है। यहाँ पे साइबेरियाई पक्षियों का आश्रय स्थल है। रामसर सूची में शामिल बिहार का एकमात्र यह आर्द्र भूमि है कांवर झील वन्यजीव अभ्यारण्य। कैमूर वन्यजीव देखिए, कैमूर जो है वन्यजीव अभ्यारण्य ये रोहतास कैमूर में पाया जाता है। ये पंद्रह सौ चार पॉइंट नौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है। बिहार का ये सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है। नागी बांध पश्चिम बिहार जो है जमुई में है, 1.92 वर्ग किलोमीटर में फैला है और ये सबसे छोटा अभ्यारण्य है। नकटी डैम वन्यजीव अभ्यारण्य जो है जमुई में है और ये 3.33 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है। राजगीर वन्यजीव अभ्यारण्य नालंदा में है, 35.84 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है। उदयपुर वन्य जीव अभ्यारण्य पश्चिमी चंपारण में है। रजौली या नवादा वन्य जीव अभ्यारण्य देख लीजिए, नवादा में है। कुशेश्वर स्थान पक्षी वन्य जीव अभ्यारण्य जो है ये दरभंगा में है। और ये देखिए साइबेरियाई पक्षियों का आश्रय स्थल है। विक्रमशिला विक्रमशिला डॉल्फिन वन्य जीव अभ्यारण्य भागलपुर में है और ये जो है साठ किलोमीटर क्षेत्र में फैला है। गंगा नदी में मुंगेर से भागलपुर तक ये फैला है और भारत के पहले डॉल्फिन अभ्यारण्य के रूप में ये प्रसिद्ध है। बड़ैला बड़ैला सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य वैशाली में है और ये 1.98 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है और ये दूसरा सबसे छोटा अभ्यारण्य है। अब यह अभ्यारण्य कंप्लीट हो गया। अब हम लोग वन स्थिति रिपोर्ट देखेंगे 2021। तो भारत एवं बिहार वन स्थिति रिपोर्ट प्रति दो वर्षों पर भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा जारी किया जाता है। सर्वप्रथम सबसे पहले ये जो रिपोर्ट है उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित किया गया था। 2021 की रिपोर्ट जो है इस श्रृंखला में सत्रहवीं है, ठीक है, सत्रहवीं है, जिसके लिए दूर संवेदी उपग्रह रिसोर्स सेट टू से प्राप्त आंकड़ों का प्रयोग किया गया है। बिहार में वन आवरण देखिए तो वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार का जो वनावरण है ये सात हज़ार तीन सौ अस्सी पॉइंट सात नौ वर्ग किलोमीटर है, जो राज्य के कुल क्षेत्रफल का, कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का seven point eight four percent है, ठीक है, ये आपका seven point one eight four percent है। 2019 की रिपोर्ट की तुलना में वनावरण में 75 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है, जो लगभग 1.03 परसेंट है। बिहार में वनावरण एवं वृक्षावरण, तो देख लीजिए वनावरण जो है सात हज़ार तीन सौ इक्यासी वर्ग किलोमीटर है और ये seven point eight four percent पे है, पचहत्तर वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। वृक्षावरण कितना है? दो हज़ार तीन सौ इकतालीस वर्ग वर्ग किलोमीटर है और ये two point four eight percent है और इसमें वृद्धि जो हुई है तीन सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर की हुई है। कुल देखें, कुल मिलाएँ वनावरण प्लस वृक्षावरण देखें तो इसका क्षेत्रफल 9722 वर्ग किलोमीटर है और ये कुल कितना हो गया ten point three two percent है। 413 कुल मिला के 413 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। अब जिलों में देख लीजिए क्षेत्रफल के अनुसार सबसे अधिक जिला कहाँ पे है? सबसे अधिक जो है कैमूर में है, एक हज़ार इक्यावन पॉइंट पाँच छः वर्ग किलोमीटर। पश्चिमी चंपारण में नौ सौ तीन पॉइंट तीन चार वर्ग किलोमीटर है और फिर रोहतास में है।
तो जिले वाइज देखिए, कैमूर, पश्चिमी चंपारण और रोहतास हो गया सबसे अधिक जहाँ है। सबसे कम में देखिए शेखपुरा में है, मात्र 1.19 वर्ग किलोमीटर है। फिर अरवल में है, फिर जहानाबाद में है। तो सबसे कम देख लीजिए शेखपुरा हो गया, अरवल हो गया, जहानाबाद हो गया। अब परसेंट के अनुसार देख लीजिए तो सबसे अधिक जो है ये कैमूर में है, thirty one point five six percent है। फिर जमुई में twenty one point three four percent है और फिर नवादा में है। उसी तरह सबसे कम है शेखपुरा में zero point one seven percent है, बक्सर में zero point three five percent है, सिवान फिर है। तो सबसे अधिक परसेंटेज देखें तो कैमूर, जमुई, नवादा और सबसे कम शेखपुरा, फिर बक्सर और फिर सिवान। सबसे कम आपका शेखपुरा में है। अब देखेंगे 2019 की तुलना में वनावरण में सर्वाधिक वृद्धि एवं नुकसान वाले जिले, तो सबसे वनावरण में वृद्धि देखेंगे बांका, बांका में वृद्धि हुई है। कितना क्षेत्रफल में वृद्धि हुई है? तो ये 16.29 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल बढ़ा है वनावरण में। और जमुई में फिर बढ़ा है, फिर गया में बढ़ा है। उसी तरह नुकसान, सबसे ज़्यादा नुकसान कैमूर में हुआ है, माइनस हुआ है चार पॉइंट आठ थ्री वर्ग किलोमीटर। फिर सुपौल में हुआ है, फिर रोहतास में हुआ है। तो वनावरण वृद्धि के अनुसार पूछा जाएगा तो बांका, जमुई, गया हो गया और नुकसान के आधार पर कैमूर और सुपौल, रोहतास हो गया। अन्य बिंदु देख लीजिए, वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व के सात सौ छियानवे पॉइंट वन टू किलोमीटर में वन है, जो कुल टाइगर रिजर्व का पचासी परसेंट है, पचासी पॉइंट सात एक परसेंट है। बिहार में वृक्षावरण, तो भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार के 2341 किलोमीटर क्षेत्र पर वृक्षावरण है, जो राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का 2.48 परसेंट है। 2019 की तुलना में इसमें तीन सौ तीन सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर वृद्धि दर्ज की गई है। 2021 में बिहार में विभिन्न प्रकार के वनों के अंतर्गत प्रतिशत क्षेत्र, तो वन का प्रकार और ये 2021 में तो अति सघन वन 70 परसेंट अधिक शिखर सघनता है यहाँ पे, सबसे ज़्यादा अति सघन वन, फिर मध्य, ये परसेंट की बात हो रही है तो अति सघन वन जो है ये 4.5 परसेंट है और मध्यम सघन वन ये आपका चौवालीस पॉइंट पाँच परसेंट है और खुले वन जो है इक्यावन परसेंट है। तो सबसे ज़्यादा यहाँ खुला वन है, ठीक है। बिहार में वनावरण में शीर्ष जिले देख लीजिए तो सब बहुत घने वन जो है पश्चिमी चंपारण में है, मध्यम रूप से घने वन जो है पश्चिमी चंपारण में है और खुले वन कहाँ है तो ये कैमूर में है, ठीक है, कैमूर में है। 2019 और 21 की तुलना कर लेते हैं वनावरण की, तो वन क्षेत्रफल ये देखिए 2019 का है, 2021 का है।
तो बहुत घने वन 333 ही वर्ग किलोमीटर था, आज भी 333 ही है। मध्यम रूप से घने वन जो है बत्तीस सौ पचास था उन्नीस में, अब इक्कीस में 2021 में बत्तीस सौ छियासी हो गया है। खुले वन जो है छत्तीस सौ तिरानवे था, अब सैंतीस सौ बासठ वर्ग किलोमीटर हो गया है। तो कुल देखें कुल वृद्धि तो सात हज़ार तीन सौ छः था दो हज़ार उन्नीस में वर्ग किलोमीटर, अभी कितना है सात हज़ार तीन सौ इक्यासी वर्ग किलोमीटर है। ठीक है, नोट देख लीजिए, दस प्रतिशत से अधिक शिखर घनत्व और एक हेक्टेयर या अधिक से क्षेत्रफल वाली वृक्षादित भूमि को वनाच्छादन माना जाता है। ठीक है, अन्य महत्वपूर्ण देख लीजिए तथ्य। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 में पर्यावरण एवं वन जलवायु परिवर्तन विभाग के अनुसार 2019 में भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा कराए गए गणना के अनुसार बिहार में वनाच्छादन और वृक्षादन जो है तेरह हजार तेरह हजार आठ सौ छियानवे वर्ग किलोमीटर है, जो कुल भूभाग का चौदह पॉइंट सात पाँच परसेंट है। संजय गांधी जैविक उद्यान पटना एक सौ तिरपन एकड़ में फैला है और यह उद्यान जो है गैंडा प्रजनन के लिए एशिया का सबसे बड़ा केंद्र है। बिहार के पहले राजकीय पक्षी उत्सव जो है कलरव का आयोजन जमुई के नागी नकटी पक्षी अभ्यारण्य में किया गया था। राजगीर में जू सफारी की स्थापना की गई है। बिहार में डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ पटना में स्थित है और डॉल्फिन दिवस पाँच अक्टूबर को मनाया जाता है। बाघ गणना रिपोर्ट दो वर्ष 2022 के अनुसार बिहार में जो बाघों की संख्या है ये चौवन हो गई है। 2018 में ये इकतीस थी। ठीक है, अब कितना है चौवन है, ये याद रखिएगा। ठीक है, ये हर सा, चार साल पे होता है। अब देखेंगे बिहार में आपदा प्रबंधन। बिहार एक मैदानी राज्य है जहाँ की मुख्य आपदा क्या है, बाढ़ है। इसके अतिरिक्त बिहार में सूखा, भूकंप, चक्रवात, लू ये सभी भी आते रहते हैं। बाढ़ के बारे में देख लीजिए, बिहार के अड़तीस जिले में से अट्ठाईस जिले बाढ़ प्रभावित क्षेत्र हैं। इन अट्ठाईस जिलों में पंद्रह जो है अत्यधिक बाढ़ प्रभावित क्षेत्र हैं, तेरह कम हैं। ठीक है, बाढ़ का अत्यधिक प्रभाव जो है उत्तर बिहार में देखा जाता है। बिहार का बाढ़ग्रस्त क्षेत्र भारत के कुल बाढ़ग्रस्त क्षेत्र का 16.5 परसेंट है। अत्यधिक बाढ़ प्रभावित जिले पंद्रह हैं और कम बाढ़ प्रभावित जिले तेरह हैं। तो अत्यधिक में देख लीजिए ये नॉर्थ का ही है, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, वैशाली हो गया, सीतामढ़ी, शिवहर, दरभंगा, मधुबनी, समस्तीपुर, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, खगड़िया, बेगूसराय, भागलपुर, कटिहार। और कम प्रभावित जिले में ये सभी आ जाएंगे। ठीक है, कम प्रभावित में। ठीक है, अब आन देख लीजिए बाढ़ आने का प्रमुख कारण क्या है, तो बिहार में वर्षा ऋतु के दो माह में अत्यधिक वर्षा होना, उत्तर बिहार की नदियों में वर्षा ऋतु में अत्यधिक जल प्रवाह होना, बिहार में जल प्रबंधन का अभाव होना, तटबंधों का टूटना और जल संग्रहण क्षेत्र में मानव का प्रसार आदि ये सभी हैं। सूखा देख लीजिए, मानसून की अनिश्चितता तथा जल के अवैज्ञानिक दोहन के कारण सूखा की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। बिहार का लगभग 20 परसेंट क्षेत्र जो है सूखे से प्रभावित होता है। सूखे से प्रभावित होने वाले प्रमुख जिले हैं औरंगाबाद, गया, नवादा, सॉरी रोहतास, कैमूर, भूगो मुंगेर, ये सभी हैं। ठीक है, ये सभी सूखे से प्रभावित हैं। सूखा नियंत्रण के लिए आधुनिक सिंचाई पद्धति जैसे टपक सिंचाई, फव्वारा सिंचाई आदि का प्रयोग, नहर निर्माण का कार्य किया जाना आवश्यक है। भूकंप भी आता रहता है। बिहार की भौगोलिक स्थिति हिमालय के समीप होने के कारण यहाँ भूकंप की संभावना, तो बिहार के अलग अलग क्षेत्रों को भूकंप की संभावना के आधार पे फो फाइव फोर थ्री जोन में विभाजित किया गया है। तो जोन फाइव में कौन कौन आता है देख लीजिए। जोन फाइव अत्यधिक प्रबलता वाला है, जोन फोर मध्यम वाला है और जोन थर्ड जो है निम्न वाला है। तो जोन फाइव में आता है किशनगंज, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, अररिया, सीतामढ़ी, दरभंगा, मधुबनी। जोन फोर में पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, सारण, वैशाली, पटना, सिवान, शिवहर, ये सभी। जोन थर्ड में सबसे कम जहाँ पे है गया, औरंगाबाद, रोहतास, कैमूर, बक्सर, भोजपुर, मुंगेर, ये सभी। चक्रवात देख लीजिए। चक्रवात के बारे में बिहार भौगोलिक रूप से समुद्र तटीय राज्य नहीं है, लेकिन बंगाल की खाड़ी के समीप होने के कारण बिहार चक्रवात जैसी आपदा से कभी-कभी प्रभावित हो जाता है। बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न होने वाला चक्रवात पश्चिम बंगाल, झारखंड से होकर बिहार के सीमावर्ती क्षेत्रों पे आ जाती है। चक्रवात से मुख्य रूप से प्रभावित जिले हैं किशनगंज, बिहार के जो पूर्वी जिला है किशनगंज, पूर्णिया, भागलपुर, कटिहार, अररिया, ये सभी प्रभावित होते हैं। चक्रवात में क्या होता है, मूसलाधार वर्षा एवं तेज हवाओं से जान माल की क्षति होती है। सेंदाई फ्रेमवर्क और बिहार, जापान के सेंदाई शहर में मार्च 2015 में आपदा जोखिम में कमी लाने के लिए तीसरा तीसरा संयुक्त संयुक्त राष्ट्र विश्व शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था और इस सम्मेलन में आपदा जोखिम में कमी लाने से संबंधित सात प्रमुख लक्ष्य निर्धारित किए गए थे। भारत ने एक जून 2016 को सेंदाई फ्रेमवर्क को अपनाया था और बिहार जो है भारत का पहला राज्य है जिसने सेंदाई फ्रेमवर्क से संबंधित कार्य योजना को लागू किया। ठीक है, इसी के साथ आपका बिहार का भूगोल कंप्लीट होता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ मिलते हैं।